नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आपका हमारी यूटूब चेनल पर दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं तनमाई भट का इसकेच तो उनका इंट्रोडेक्शन वो खुद ही देंगे तनमाई भईया अपना इंट्रोडेक्शन दीजे प्लीज आई आम नूब इसलिए हम मोबेल पर फोटो ले लेंगे और उसी हिसाब से ही हम पेज में ड्रोड करते जाएंगे और आज हम माप लेने के लिए ना तो इसकेच करने वाले हैं ना ही किसी और कीज़ का आज हम पेंसिल की सहायता से माप ले लेकर ड्रोइंग करने वाले हैं आज का वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है दोस्तों तो इसलिए वीडियो को भी ना स्किप कि अपर लाश्ट तक देखते रहिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हम किसी पेंसिल से ही मिजरमेंट करके ड्रोइंग बना रहे हैं तो आप भी वैसा बनाने का प्रयास करें और हाँ दोस्तों अगर आपको कुछ भी प्रोब्लेम होता है ड्रोइंग से रिलेटेड तो आप मुझे कोमेंट कर सकते हैं या कि इंस्टाग्राम में डियम कर सकते हैं मैं आपका हल्प जरूर करूंगा और आपको किसी भी टोपिक पे वीडियो चाहिए होगा तो आप देखेंगे कहीं पर 19 विश हुआ है कुछ भी तो हम उसको मिटागा सही तर लेंगे तो लगभग हमारा आप लैंट कॉंपलीट हो गया है अब हम आगे स्केज की तरह बढ़ते हैं याद रखिए सेडिंग करते वक्त हम पेंसिल को बहुत ही हलके से पकड़ेंगे और बहु झाल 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 दोस्तों बाल बनाते वक्त हमेसा एक चीछ याद रखिएगा कि बाल जिस डिरेक्शन में हैं हमको पेंसिल भी उसी डिरेक्शन में ही चलाना है तब जाके बाल थोड़ा रियालिस्टिक लुक लाता है झाल झाल देखिए दोस्तों पेंसिल सेडिंग के फाइदा होता है कि हम जब ही सेट करेंगे पेंसिल से तो हम को पेंसिल का एक एक स्ट्रोक नज़राएगा उसमें से उसमें ना तो तब जाके हम एक परफेक्ट स्केच बना सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम लोग का इसकेच कॉंप्लीट हो गया है अगर आप इसको अच्छे से देखेंगे तो इसमें पेंसिल का एक एक श्ट्रोक नजर आएगा आसा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छे लेगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कुमेंट कीजिए, ज्यादा सा ज्यादा सेहर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओन कर लिजिए धन्यवाद